2018 में ये जो चुनाव हुए, बहुत से राजनिती विशेशग के कहते हैं that the reason for the loss was एक तो नोटबंदी और फिर GST के पूर इंप्लिमेंटेशन. अगर आप पीछे देखें तो क्या नोटबंदी की जरूरत थी? उसके objectives जो थे वो… आप आप देखिए, हमारे देश में बार-बार खबरे आती थी, काला धन, काला धन, और कोई इस बात से इंकान नहीं करता है, कि देश में parallel economic चल रही थी, इसको कोई इंकान नहीं कर सकता है। उद्योगपतियों के घर से, वैपारियों के घर से, बाबूओं के घर से, बिस्तर के नीचे से नोटे मिलती थी, बोरे भरवर के पड़ी हुई नोटे मिलती थी, ये सारी चीजें, इस बात का द्यो तक है, कि हमारे देश में formal economy की बहुत अनिवारियता थी। ये parallel जो economy थी, इसने देश को एक प्रकार से भीतर से खोखला कर दिया था। नोट बंदी ने सबसे बड़ा काम किया है, और जो आने वाले दिनों में देश को बहुत ही मजबूती, आर्थी ग्रूप से मजबूती देने वाला है। और वो है, ये जो बोरे भर भर करके नोटे पढ़ी रहती थी, वो banking व्यवस्ता में आई है। दूसरा, आज आप नई PD से बात करो, वो कहते हैं हमारे माबाप को जो करना पड़ा करना पड़ा, वो जमाने में साथ टैक्स रिजिम ऐसी थी है, अब हम इमानदारी से करना चाहते हैं। दूसरा, आप पहले के तुलना में टैक्स नेट में जो संख्या थी, वो बड़ी हैं। इसको क्या कहेंगे? इसके सबरता कहेंगे और नहीं कहेंगे? आज लोगों को बैंकिंग सेक्टर के मध्यम से खुला काम करने का इच्छा जग रही है। इसको हम अच्छा मानेंगे दूसरा, हमारे देश में करंसी, GDP के तुलना में कम होती जा रही है। यह अपने आप में एक शुब संकेत है। अदरवाइक जिस रुप से पहले चल रहा था, उसी कम से चलता, तो आज शायद हम इतनी बड़ी मातरा में नोटों के धेर होते हमारे देश में, शायद चीज हमने देश को कहा था, कि यह एक व्यवस्ता है, अगर आपके पास इस प्रकार का धन है, तो आप जमा कराइए, और उस में से आपको इतना इतना धन देना पड़े का आपको मदद मिल जाएगी। लेकिन पहले की सरकारों की तरह उन्होंने सोचा मोदी भी ऐसा ही है, तो ब मेडिया के माद्यम से कहा था, कि यह इसका फायदा उठाइए, पार्लमेन भी भी कहा था, अगर हम इसका फायदा नहीं उठाते हैं, तो परिस्तितिया ठीक करने के लिए हमको कोई कदम उठाने पड़ेंगे। यह रातोरात नहीं हुआ है जी, एक साल भर यह प्रक्रिया चली है, बार-बार कहा गया है, उसके बाद यह करना पड़ा है, और ये देश के स्वास्त के लिए कि करना जरूरी था, आर्थिक स्वास्त के लिए करना जरूरी था, जहां तक आर्थिक विकास का सवाल है, अब कोई भी ववस्ता बदलते हैं, तो इवन रेल भी, जब हुए था हमारे देश में आपको मालूम है GDP कितना घीर गया था करीब करीब दो परसंड के भी नीचे आ गया था क्योंकि एक बडलाव आया था तो बडलाव के करण लेकिन बाद में बाद में स्थीटी समझ आज हम भी हमारे जी ग्रोथ रेट था वो पुरी तरह पहुंच गए हैं लेकिन एक सफाई की जरुरत थी उसको हमने सफलता पुर्व किया है और अब एक मांसिक वह अवस्था भी बनी है देश की इस तरह जाने की